Dear student, today my topic quadratic equation of class 10th chapter 4। आज हम quadratic इक्वेशन Chapter 4 है जो क्लास 10th का, उसको डिस्कस करेंगे। इसमें सारे जो भी, अ, कॉन्सेप्ट हैं सारे क्लियर करेंगे। बहुत ही अच्छा चैप्टर है, इजी चैप्टर है। तो quadratic इक्वेशन क्या होती है इसको बताने से पहले थोड़ा सा आपको जो पॉलिनोमियल वाला चैप्टर था उसमें आपने पढ़ा था linear, अ, polynomial, quadratic polynomial, cubic polynomial, ऐसा कुछ पढ़ा था। तो यहाँ पर क्वाड्रेटिक जो पॉलिनोमियल था जिसको हमने डिनोट किया था p x equal to a x square plus b x plus c. इसी तरह से quadratic इक्वेशन क्या बन जाती है, जो p x equal to zero ले लिया जाता है। तो quadratic इक्वेशन की डेफिनेशन क्या होती है, it is an equation that contain at least one terms that is squared. यानी कि कोई भी quadratic इक्वेशन में एक टर्म्स स्क्वायर होना चाहिए। और इसका standard form a x square plus b x plus c is equal to zero, what a is not equal to zero and a b c are real number. यानी कि कोई भी quadratic इक्वेशन है जिसमें ए की वैल्यू जीरो नहीं होगी, अगर ए जीरो हो जाएगा तो वो स्क्वायर की टर्म्स कैंसिल हो जाएगी, यानी कि लीनियर इक्वेशन बन जाएगी। तो quadratic इक्वेशन में a is not equal to zero. For example को बहुत सारी quadratic इक्वेशन ले सकते हैं, जैसे x square plus seven x plus twelve is equal to zero and x square plus five x plus six is equal to zero. ऐसे quadratic इक्वेशन के बहुत से एग्जाम्पल हम ले सकते हैं। अब आता है quadratic इक्वेशन सॉल्व करने के क्या मेथड हैं, यानी how to solve a quadratic equation. इसके थ्री मेथड हैं। कौन कौन से? First method factorise, number second completing the square और number third using quadratic formula. आपने फैक्टराइज मेथड तो करा होगा, जैसे कि सेकंड चैप्टर में पॉलिनोमियल हमने फैक्टर कराए थे, इसी तरह से फैक्टर करने हैं और उसको जीरो के इक्वल करके एक्स की दो वैल्यू निकल के आएंगी, क्योंकि quadratic इक्वेशन है इसमें दो रूट्स निकल के आएंगे। यहाँ पर मैं आपको बता दूं जो कि हमारा पॉलिनोमियल था उसमें हम जीरोस फाइंड करते थे, और बट यहाँ पर जो quadratic इक्वेशन है तो यहाँ पर हम इसमें रूट्स बोले जाएंगे। तो इसके कितने रूट्स होते हैं? टू रूट्स होते हैं। अब इसके थ्री मेथड हो गए। आगे नेक्स्ट क्या है, quadratic फार्मूला। quadratic फार्मूला क्या होता है, x is equal to minus b plus minus b square minus four a c upon two a. तो इस फार्मूले से कोई भी quadratic इक्वेशन हो इजीली इससे सॉल्व कर सकते हैं। कोई भी इक्वेशन हो बहुत ही जल्दी सॉल्व हो जाती है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, बट यहाँ पर quadratic इक्वेशन होना चाहिए। नेक्स्ट टॉपिक क्या है, nature of roots. Nature of roots number first, b square minus four a c greater than zero. अगर b square minus four a c greater than zero होगा तो टू डिस्टिंक्ट रियल रूट्स होंगे।
Next, b square minus four a c is equal to zero. अगर b square minus four a c is equal to zero आता है तो two equal real root, real roots, यानी two equal real roots. Third, b square minus four a c less than zero, यानी नो रियल रूट्स। अगर b square minus four a c की वैल्यू जीरो से लेस देन है, यानी कि नेगेटिव है, तो इसका कोई रियल रूट्स नहीं होगा। इस तरह से हम रूट्स फाइंड करते हैं, रूट्स चेक कर सकते हैं, इसकी नेचर फाइंड कर सकते हैं।